हालो इस्टुडेंट्स बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR स्टेडी में मैराज कुमारे दुबंसी आपकी नाइंध की मैथमेटिक्स के साथ तो बच्चों आपने पिछली कलास में कापी कुछ पढ़ लिया था और उमीद करते हैं समझ में भी आया होगा आज आपका एक्सरसाइज 5.2 है इसमें का सवाल नंबर सिकंड है आप ध्यान से देखो तो आपकी सवाल मैं ऐसे बहुत बड़ा सा सवाल लिखा है उसमें कुल्मिला के यही करना है कि जो नीचे कुछ आपको पॉइंट दिये गए हैं उनको डिफाइन करना है कहरा है कि निम परिबासित करने की ये वसंता है मैं वे किया है और आप उन्हें कैसे परिबासित कर सकते हैं या कैसे कर पाएंगस कर पाएंगे तो पहले पहले उसे अच्छ शेंक當ö प्हले आपि इससे समझेलोल फिर लिखना या ना लिखना या आपकी मर्जी क्या theatre में को आप नहीं कर ऐसे होती न रेलवे की पट्री हमेसा क्या होती समांतर होती है जैसे देखो यह दो यह क्या समांतर रहा है अभी ने पड़िवासा लिखवा दूंगा टैंसर मतलो इनको बच्चा चाहे जिधर को बढ़ाओ और चाहे जितना बढ़ाओ यह कभी भी एक दूसरे पर लेकिन मैं आपको इसलिए बता रहा हुं जिससे आपको समझ में आ जाए तो आपको क्या समझ में दोनों में वह रखाएं वह रेखाएं जो कभी नहीं मिलती है वह रखाएं जो एक दूसरे में कभी मिलती है वो समानता रेखाए कालाती है लिखो काँ पी खोल के मैं किसी का नाम नहीं लूँगा आज याद रखना देखो परसांद जी जुड़े हुए है अनुसका और कौन है भाईया प्रीती और मोहित मैं देख भा रहा हूं सबका कमेंट मैं किसी का कमेंट नहीं बोलूँ चड़ते हो दुसमें दे जो हैं देखो समानतर करमा ऐसे लगे रहते हां बाकि लंबत रेखाओं एक कैसे समानतर को इंखल में पै stagingline कहते हैं जबकि लंबत को咫ो इंग्रिस में Prependicular स्सापूह. us स्वाइब गाज अर मनलने वाली कि रेखा रही मतलब 19 भी बना दे रहे यह ऑнов Els इँवा इसी हो सकती है कि स्थाव पर गिरंने वाली वह रेखा जो दोनों और कोड़ बनाती है यह सरल रेखा पर गिरने वाली वह रेखा जो दोनों और कोण बनाती है इधर भी कोण बनाती है इधर भी बनाती है यहाँ यहाँ वो लंब रेखा कालाती है तो लिख लो सरल रेखा पर गिरने वाली वह रेखा जो सम कोण बनाती है लंब रेखा कालाती है ध्यान दीजिए रेखाखंड, एंड की मतलब इसे ऐसे कह सकते हो, बच्चा, लाइन सेग्मेंट, लाइन सेग्मेंट, एंड रेडियस आप सरकल, इसकी डेफनीशन कैसे बताएंगे, परिभासा कैसे बताएंगे, देखिए, इसका एक डेमो देखिए, अगर ये एबी एक रेखा है, और इसक खंड है, ए, बी, पूरा क्या था, एक रेखा थी, और ये पी क्या है, एक रेखा खंड है, हाँ, इसमें अंतर होता, ये दोनों तरफ को इसमें एरो होता है, दोनों तरफ को एरो होता है, इसका मतलब ये दोनों तरफ को बढ़ती है, रेखा, आनन तता को बढ़ती है, इस किसी भी भाग को रेखाखंड कहते हैं अगला है ब्रित्त की त्रिज्या क्या होती है आप लोग लिख लो परिभासा लिखना है बच्चा किताब में यही कहा है आपके सवाल में ना इंत में नोट करो मूँ फैला के देखो मत कापी किताब लेके आया करो नहीं बहुत मार पढ़ेगी जान लो अभी पता है ना कि या लाइन में पढ़ रहा है इसलिए नहीं पढ़ रही न बहुत पढ़ती है जानते हो न देखो इधर ब्रित्त की त्रिज्या ब्रित्त की त्रिज्या लेकिन पहले कुछ परिचे तो हो जाए यह center है बीच ओबीच परिच में हैं हिन्दी ने इंगलिगिष में center इसे जो चारों तरफ घूमा है इसे in kişi Canadian कि इन्द्र को परिधी से मिलाने माली देखा इसमें और पूछा है, बड़ा आराम से इसका परिभास का दे वर्ग क्या होता है देखो वर्ग को इंगलिज में स्कॉायर बोलते हैं वर्टी जी स्कॉायर तो बच्चा स्कॉायर जो होता है आईसा होता है ये बच्चा बहुत सीधा साधा होता है ये कब हो लुसमज में आ रहा है देखो वर्ग इसकी ये भुजा अगर दो है तो ये भी दो ही होगी ये भी दो होगी और ये भी दो होगी इसकी परिभासा कैसे दोगे वर्ग की आप लिखोगे एक ऐसा एक ऐसा चतुर भुज जिसकी चारो भुजाएं आपस में समान होती है वो वर्ग कहलाता है तो इस तरह से आपका exercise 5.1 का question number second का सारा जो part था वो clear हो चुका तो जल्दी से करें और bell icon करें आपने साथियों को हमारे साथ जोड़ें और live पढ़ें एक दिन में पूरा exercise खतम हो जा जो एक एक सवाल पढ़ रहे हो इफिले जादा से जादा बच्चे PBR study में जोड़ो और हाँ एक बात और सुन लो बच्चा ये number लिख लो अगर आपके जरूर करना